एक जापानी कलाकार या सूशी ताकाहाशी ने अपने विवह प्रस्ताव के लिए दुनिया की सबसे बड़ी GPS ड्रॉइंग बनाई इस आदमी ने अपनी गर्ल फ्रेंड को प्रपोस करने के लिए GPS ड्रॉइंग बनाने के लिए 7163 किलोमेटर की यात्रा की और दुनिया के सबसे बड़े GPS आर्ट पीस के निर्माता के रूप में गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराया मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका यानी सेल एक फीमेल एग ओवम यानी मादा अंडा होता है यह एग सेल का डाइमेटर लगभग 0.1 mm होता है स्पर्म यानी शुक्रानू मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका है एक ओवम का सेल स्पर्म से 20 गुना बड़ा होता है क्या आपको पता है हम जनम से ही दो चीजों से ड़ते हैं एक गिरना दूसरा तेज अवाज अन्य सभी भय हमारे परियावरन और संस्कृतियों से सीखे और प्रभावित होते हैं जब एक व्यक्ति की मृत्य होती है तो उसके पास मश्तिश्क की साथ मिनिट की गतिविधी शेश बची रहती है उस वक्त दिमाग एक स्वप्न कर्म में व्यक्ति की यादों को वापस खेलता है क्या आप जानते हैं कि समुद्री उद्बिलाव यानि सी ओर्टर्स सोते समय हाथ पकड़ते हैं ताकि वे समुद्र में सोते हुए घूमते घूमते अलग ना हो जाए क्या आपको पता है एक ओक्टोपस के पास तीन दिल होते हैं एक दिल शरीर के चारो ओर रक्त का संचार करता है जबकी अन्यदो ओक्सिजन लेने के लिए इसे गलफडों के पार पंप करते हैं दोस्तो हम सभी अपने मा के गर्भ में कम से कम नौ महिने के लिए ठहरते हैं या उनमें से कुछ जल्दी भी इस दुनिया में आ जाते हैं पर क्या आपको पता है जैकी जैन अपनी मा के गर्भ में बारा महिने से अधिक समय तक रहे एक UK टॉक शो होस्ट जोनाथन रॉस के साथ 2010 के एक इंटर्वियू में जब उनसे पूछा गया कि क्या यह सच है कि उनका जनम बारा महिने के गर्भ में रहने के बाद हुआ था तो उन्होंने जवाब दिया हाँ साथ में यह कहते हुए कि वह एक बहुत बड़ा बच्चा था तेरी फॉक्स एक 21 साल का एक टांगो वाला कैंसर पेशेंट था जिसे मरने से पहले केवल 143 दिनों में कैनेडा में 5,373 किलोमेटर दौर लगाई थी अस्पताल में रहते हुए तेरी अन्य कैंसर पेशेंट्स उन्में से कई छोटे बच्चों की पीड़ा से इतने अभिभूत थे कि उन्होंने कैंसर रिसर्ज के लिए धन जुटाने के लिए पूरे कैनेडा में दौडने का फैसला किया उन्होंने अपनी इस जर्णी को दे माराथन ओफ होप कहा था